नमस्ते प्यारे बच्चों, आज फिर एक बार मैं आपके सामने हाजिर हूँ। एक्चुअली मैंने देखा है <clears throat> अक्सर ना हम english को एक स्केयर क्रो बना छोड़ते हैं। और आई I mean mean, किसी भी भाषा को बोलने के लिए हमें चाहिए क्या? अपनी मदर टंग भी हम जो बोलते हैं, हिंदी में बात करते हैं या पंजाबी में बात करते हैं या उर्दू में बात करते हैं, बंगला में बात करते हैं, गुजराती में बात करते हैं, किसी भी भाषा में बात करते हैं, तो होता क्या है कि हमारे अ, कानों में कुछ शब्द बार-बार हमें कुछ शब्द ध्वनियाँ सुनने को मिलती रहती हैं और उसी को देख के सुनते हम लोग सीख जाते हैं बोलना, लेकिन वो कभी स्केयर क्रो नहीं बनता। क्यों नहीं बनता? कभी किसी ने उसको स्केयर क्रो बनाया ही नहीं हमारे सामने। वो सिर्फ सहज सहज भाव में एक वो उसको हम सुनते रहते हैं, बोलते रहते हैं और करते रहते हैं और हो जाता है। तो फिर हम english को क्यों स्केयर क्रो बना लेते हैं, जबकि english जो है, if I say it's very easy to speak in English, it's very easy to learn English, it's not very difficult, it's not, but at least it is not a scarecrow, right? Because ये तो हर भाषा को अपनी भाषा में ढाल लेती है। <laughs> इसकी सुंदरता ये है कि आप कोई किसी भी भाषा का कोई भी शब्द हो वो आप english में लिख सकते हो। इसकी इतनी ये इतनी खूबसूरत भाषा है। हाँ, और किसी भी भाषा को बोलने के लिए जैसे कुछ शब्दों का ज्ञान चाहिए होता है, अक्षर ज्ञान चाहिए होता है, इसी तरह से english को बोलने के लिए ए बी सी डी का ज्ञान चाहिए और कुछ वर्ड्स होने चाहिए आपकी वोकेबलरी में। मैक्स टू मैक्स 2000 वर्ड्स होने चाहिए और वो 2000 वर्ड्स हमारे भाषा में होते ही हैं, हमारी मेमोरी में होते ही हैं। कारण ये है कि हम बचपन से अब english में पढ़ते हैं। जब हम english में पढ़ते हैं, english में लिखते हैं, तो english को यूज़ करने में हमें क्यों इतनी दिक्कत होती है? क्योंकि वो दिक्कत का कारण यही है कि हमने उसको स्केयर क्रो बनाया हुआ है। तो आज अब मैंने सोचा है कि कुछ वीडियोस के द्वारा मैं आप लोगों से बातचीत करूँगी और आपके स्केयर क्रो को ना फ्लू कर देते हैं। Let's make it fly away and start using English in your day to day language frequently in a very amicable manner without any fears. बिना डरे निडर होके इसको यूज करिए। और, और भाषा को सीखने से कोई पीछे नहीं रह जाता। मानिए मेरी बात, अगर आप english में भी बात करते हैं या english को यूज करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपनी मातृभाषा को पीछे छोड़ रहे हैं। रादर मैं कहती हूँ जिसकी मातृभाषा अच्छी है वो english को भी अच्छे से सीख सकता है, बोल सकता है, और जिसकी english अच्छी है वो हिंदी को भी अच्छे से बोल सकता है, सीख सकता है। ये बात याद रखिएगा। कोई भी भाषा हो वो हमें अच्छे से रहना ही सिखाती है।
वो हमें कम्युनिकेट करना सिखाती है, आपस में बोलचाल का अच्छा तरीका सिखाती है, ठीक है? तो इसलिए भाषा की रिस्पेक्ट करिएगा। और अब थोड़ी सी बात भाषा के ऊपर कर लेते हैं। देखिए, भाषा english लैंग्वेज को सीखने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए? वर्ड्स मैंने आपको बताया ऑलरेडी हैं, क्योंकि बचपन से पढ़ते आ रहे हो, देखते आ रहे हो, लिखते आ रहे हो, है ना? अब बात है इसको यूज करने की, तो वो आपकी वोकेबलरी में ऑलरेडी है। तो अब नेक्स्ट क्या चीज है? नेक्स्ट है हमारे पास english के कुछ ग्रामर के रूल्स। अब ग्रामर को फिर से थोड़ा सा स्केयरक्रो नहीं बनाना है, ग्रामर भी बहुत आसान है, ठीक है। भाषा को बोलने के लिए अगर हम वाक्य पे जाएं, पहले हमारे पास शब्द है, हमारे पास अक्षर ज्ञान है, ए बी सी डी की फॉर्म में अक्षर ज्ञान है, B A T bat, C A T cat, R A T rat पढ़ लेते हो ना, तो इसका मतलब अक्षर ज्ञान भी है। हाँ, तो अब नेक्स्ट क्या चीज चाहिए हमें? नेक्स्ट हमें शब्दों के जोड़ से वाक्य बनाने आने चाहिए, है ना। तो वाक्य बनाने के लिए एक वाक्य में क्या-क्या होता है? एक वाक्य में सब्जेक्ट होता है। सब्जेक्ट क्या होता है? कर्ता, जो काम करता है। उसके बाद दूसरा पार्ट है वर्ब। तो वर्ब क्या होता है? वर्ब एक्शन है, जो काम हम करते हैं वो है, सिंपल सी बात है। और तीसरा है object. So subject, verb and object, ये तीन चीजें मिलके एक वाक्य बनाती हैं। और ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऑब्जेक्ट जो होता है, जैसे सब्जेक्ट एक करता है, वर्ब क्या है? काम है, और उस कर्ता के काम को रिसीव करने वाला रिसीवर जो है, कार्य का जो कार्य किया जा रहा है उस कार्य का इंपैक्ट जिस पे आता है वो क्या है? वो ऑब्जेक्ट है। ये सिंपल सी चीज है, तीन है, सब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये तीन चीजें मेन होती हैं किसी भी उसमें। अब उदाहरण के तौर पर for example if I say they made a cup of tea, तो दे क्या है? सब्जेक्ट है। मेड क्या है? वर्ब है। कप ऑफ टी क्या है? ऑब्जेक्ट है। काम किया, टी बनाए, तो क्या बन के आया? निकल, इफेक्ट क्या निकल के आया? टी बन गई, है ना। तो the washerman washed the clothes, धोबी ने कपड़े धोए, तो धोबी क्या है? सब्जेक्ट है। और वॉश्ड क्या है? वर्ब है। और क्लोथ्स क्या है? ऑब्जेक्ट है। धोने का इफेक्ट किस पे हुआ? कपड़ों पे हुआ।
The gardener watered the plants. माली ने पौधों को पानी दिया। माली क्या है? द गार्डनर सब्जेक्ट है, एंड वाटर्ड क्या है? वर्ब है, पानी देने की क्रिया है। और प्लांट्स, प्लांट्स रिसीवर है। पानी को किसने रिसीव किया? प्लांट्स ने। Simple. So the gardener watered the plants. So I hope इसके साथ आपको सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट का फंडा क्लियर हो गया। हो गया ना? वेरी गुड। अब नेक्स्ट जो चीज हमें चाहिए वो क्या है कि किसी भाषा को बिल्कुल एक्यूरेटली बोलने के लिए और सही से प्रयोग करने के लिए english लैंग्वेज को specifically eight parts of speech चाहिए। कितने पार्ट्स ऑफ स्पीच? एट। कितने? एट, आठ। ठीक है, उसमें सबसे पहला क्या है? नाउन। नाउन क्या है? जिसको हम हिंदी में संज्ञा बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद है वर्ब। आप एक बात और याद रखिएगा, मोस्टली जो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होता है ना, वो नाउन या प्रोनाउन ही होता है। ठीक है, और नाउन पहला क्या है? नाउन। हिंदी में उसको क्या कहते हैं? संज्ञा। दूसरा क्या है? प्रोनाउन। ठीक है, सर्वनाम जिसको बोलते हो। तीसरा क्या है? वर्ब, क्रिया जिसको बोलते हो, कार्य बोलते हो जिसको। ठीक है, सो तीन पार्ट क्या हो गए? नाउन, प्रोनाउन एंड वर्ब। अब चौथा क्या है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव क्या है? हिंदी में उसको बोलते हैं विशेषण। उसके पांचवा क्या है? एडवर्ब। छठा है प्रेपोजिशन। सातवां है इंटरजेक्शन और आठवां है कंजंक्शंस। कंजंक्शंस जो जोड़ते हैं, इंटरजेक्शन जिसमें बड़ा सरप्राइज होता है। तो ये मेनली आठ पार्ट्स हैं। अब इनके बारे में विस्तार से अगली वीडियो में बात करूंगी। तब तक के लिए नमस्कार। जुड़े रहिए, देखते रहिए और अपनी क्रियाएं, प्रतिक्रियाएं, सजेशंस भेजते रहिए। धन्यवाद।